हेलो सुपर गाइस विल्कम रॉद सुपर शोडाउं सो फ्रेंड इंड गेम में में दो उठाने की बाद के कैप्टर में का अब थौर को बीट कर सकते तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में सो चलिए शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स थौर वन में ओरी ने एक स्पेल इंचांट किया था मेरिनर पर यानि कि जो भी मेरिनर को उठाएगा उसके पास थौर की बावर आ जाएगा जो कि एंड गेम में कैप्टर में का मेरिनर उठाया था तो उनके पास अब विट्व कर सकते हैं जिसने थानस को ज्यादा काफि टककर देती उसके बार कैप्टर अमेरिकां स्टॉमगर खोभी उटा सकते हैं तो ससके हैं किस तो जो कि आमारा एंड गेम का फैट यह थकल फिशिकली बहुत ज्यद्धा इसलिए फिवेंगर से ने हैं पर अगर Infinity War के Thor से Captain America लड़े हो तो वो Thor उन्हें आसने से अरा देगा जो कि Captain America ने मेंदर का उठाया वो लैटनिंग स्टार भी कर सकते पर उनके पास God of Thunder यानि तुफान को नेता कि पावर तो नहीं आई है वो खुद Electricity जनरेट ने कर सकते और बिना मेंदर के Captain America सिर्फ एक Super Soldier है So Thor एक Asgardian है इसलिए वो बाकिवस ज़्यादा डूरेबल है और उसकी पावर की कोई लिमिट नहीं है और तो और वो 1500 साल का है जबकि Captain America एक Superwoman है उनकी पावर की लिमिट है और और तो और थोर उनसे ज़्यादा डूरेबल है जबकि थोर के पावसे 1500 साल का Experience So यहाँ पे थोर Captain America को माद दे सकता है So friends और रहाल बात करें तो फैट थोर Captain America को हरा नहीं सकता पर जो हमारा Infinity War का थाओर है वो Captain America को असनी से आरा सकता है यानि कि यहाँ पे यह मैस टाय होती है पर मेरे खहल से यहाँ पे थोर का पल्दा थोड़ा भारिये So friends मुझे कमेंट में बताओ कि आपको कौन सा थोर पसंदे फैट थोर या Infinity War का थाओर So friends इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करके और हमाज आपको सब्सक्राइब करना ना भूले अगली वीडियो में हम बात करने के वाले Iron Man कैसे वापस आएगा So guys इसके इस्टूडियो साइनिग आप Be crazy like me तो guys अगर आपको इससे सुपर बैटल पसंद आए और इससे सुपर शोड़ान चाहिए तो हमें कनेट में बताए और साथ इसाथ में आपको हमारी सुपर शोड़ान को प्रेडिश भी रेक्रमेंड करूंगा So guys अगर इस वीडियो आपको पसंद आए तो मचल लोग तो शेयर आएं सब्सक्राइब करना ना भूले